Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको Cylinder Liners के बारे में डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, Cylinder Liners को Cylinder स्लीव भी कहा जाता है। अब जो Engine होता है वहाँ पे एक कंपोनेंट होता है Cylinder block, जिसे Engine block कहा जाता है, और जो Cylinder block होता है उसी में होलो शेप्ड में Cylinder होता है। अब कुछ इंजन्स में एक, किसी में दो, किसी में तीन, चार, छः, आठ, तो अलग अलग number of cylinders cylinder block में होते हैं। ये डिपेंड करता है कि Engine का मैन्युफैक्चरिंग कैसा है। अब फ्रेंड, जो Cylinder block में Cylinder होता है उसका जो इनर सरफेस होता है वो कहलाता है Cylinder वॉल। ओके, और Cylinder वॉल के अंदर में पिस्टन का रेसिप्रोकेटिंग मोशन यानी कि अप एंड डाउन मूवमेंट होता है। अब फ्रेंड्स, ये जो Cylinder Liners होता है वो एक सिलेंड्रिकल यानी कि होलो शेप्ड का एक कंपोनेंट होता है, जो कि Cylinder block के अंदर में Cylinder के अंदर में जो Cylinder वॉल है उसके साथ अटैच्ड होता है, उसके साथ फिक्स्ड होता है। अब सबसे पहले आप जो ये एनिमेशन देख रहे हो, यहाँ पर जो आपको रेड कलर का कंपोनेंट दिखाई दे रहा है वो है Cylinder वॉल, और उसके साथ आपको दिखाई दे रहा होगा ब्लू कलर में जो कंपोनेंट है वो है Cylinder Liner. उसी तरह से आप ये जो एनिमेशन देख रहे हो वहां पे आपको फिरोजी कलर में दिखाई दे रहा होगा, ये है cylinder liners. Friends, cylinder liners को कास्ट आयरन एलॉय के साथ क्रोमियम, वेनेडियम और मॉलिब्डेनम को मिक्स करके बनाया जाता है। अब फ्रेंड्स, यहाँ पे एक सवाल ये आता है कि जो हमारा Cylinder Liner है वो क्या काम करता है और उसका फंक्शन क्या है। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो जो Cylinder Liner है वो स्लाइडिंग सरफेस का फॉर्मेशन करता है, जिसके वजह से Cylinder के अंदर में पिस्टन जो है आसानी से स्लाइड कर पाता है। अब जो Cylinder Liner होता है वो Cylinder का इनर सरफेस होता है और जो piston ring होता है उसके लिए स्लाइडिंग सरफेस फॉर्म करता है। इसके साथ ही साथ वो lubricant को भी रिटेन करके रखता है। अब फ्रेंड्स, जो Cylinder Liner होता है, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इसका जो स्लाइडिंग सरफेस का कैरेक्टरिस्टिक्स है वो बहुत ही बेहतर होता है। इसके अलावा स्लाइड जो हमारा Cylinder Liner है उसके वजह से जो हमारा piston ring है वो बहुत ही कम वेयर होता है, वेयरिंग जो रेट है वो बहुत ही कम हो जाता है। Cylinder Liner का खुद का जो वेयरिंग है वो बहुत ही कम हो जाता है। इसके अलावा जो lubricant का कंजम्पशन है वो कम हो जाता है और जो Cylinder Liner है उसका anti-galling properties है वो बहुत ही बेहतर होता है। अगला है हीट ट्रांसफ़र। अब फ्रेंड्स, Cylinder Liners को पिस्टन और piston ring से जो भी कंबशन हीट रिसीव होता है वो इसे फर्दर कूलेंट में ट्रांसफ़र कर देता है, जिसके वजह से Engine जो है वो ठंडा रहता है।
अगला है कंप्रेशन गैस सीलिंग। अब जो Cylinder Liner होता है वो compressed गैस और कंबशन गैस, इन दोनों ही गैस को स्केप होने से यानी कि लीक होने से बचाता है। एक गैस का सीलिंग Engine के Cylinder के अंदर में ये प्रोवाइड कराता है। फ्रेंड्स, Cylinder Liners को इसलिए भी यूज़ किया जाता है क्योंकि अगर Cylinder Liners कंप्रेशन के प्रेशर के वजह से घिस जाए, वेयर आउट हो जाए तो उसे बोर किया जा सकता है। इसके अलावा उसे रिप्लेस भी किया जा सकता है और नया Cylinder Liner को लगाया जा सकता है। लेकिन अगर Cylinder Liners का यूज़ नहीं किया जाए तो अगर Cylinder वॉल घिस जाए, वो अगर वेयर आउट हो जाए तो कंप्लीट जो हमारा Engine का ब्लॉक है, जो Cylinder block है, उसे चेंज करना पड़ता है, जो कि ज़्यादा कॉस्टली होता है। इसलिए भी Cylinder Liners को यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, Cylinder Liners तीन टाइप्स के होते हैं, ड्राई, वेट और Finned Cylinder Liners. सबसे पहले हम लोग Dry Cylinder Liners की बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो Dry Cylinder Liners होते हैं वो हाई टेम्परेचर को विथस्टैंड करते हैं। इसके अलावा ये इम्प्योरिटीज़ के अगेंस्ट गार्ड भी करते हैं। इसलिए Dry Cylinder Liners को जो हाई ग्रेड मटेरियल्स है जैसे कि cast iron, ceramic nickel plating, इनका इन्हें बनाया जाता है। इसके अलावा जो Dry Cylinder Liners होते हैं वो वेट और Finned Cylinder Liners के मुकाबले ज़्यादा पतले होते हैं। अब फ्रेंड, जो हमारा Dry Cylinder Liners होता है वो Engine के कूलेंट के साथ कांटेक्ट में नहीं होता, यानी कि जो हीट है वो उसे Engine के कूलेंट में ट्रांसफ़र नहीं करता है, बल्कि जहाँ पे Dry Cylinder Liners का यूज़ किया जाता है वहाँ पे क्या होता है कि जो वाटर का कूलेंट का जो जैकेट होता है वो Engine block के करीब होता है और उसी के थ्रू जो हीट का ट्रांसफ़र होता है और जो पिस्टन है वहाँ से जो टेम्परेचर उसका लगातार कम होते रहता है और हीट का ट्रांसफ़र होता है। नेक्स्ट है Wet Cylinder Liners. अब फ्रेंड्स, Dry Cylinder Liners के मुकाबले ये जो Wet Cylinder Liners है वो अलग तरीके से पिस्टन को प्रोटेक्ट करता है, लेकिन ये भी हार्ड मटेरियल का बना हुआ होता है। अब फ्रेंड्स, जो हमारा Wet Cylinder Liners होता है वो जो Engine का कूलेंट है उसके साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होता है और इस तरह से वो हीट को ट्रांसफ़र करता है। इसके अलावा जो Wet Cylinder Liners होते हैं वहाँ पे जो टिनी यानी छोटे छोटे होल्स भी होते हैं जो कि हीट को ट्रांसफ़र करते हैं और इम्प्योरिटीज़ जो है उसे डिस्पर्स करते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जो Wet Cylinder Liners हैं उन्हें वाटर जैकेट Cylinder Liners भी कहा जाता है। नेक्स्ट है Finned Cylinder Liners. और Finned Cylinder Liners को एयर कूल्ड Engine में यूज़ किया जाता है और एयर के हेल्प से Finned Cylinder Liners जहां पे लगे हुए होते हैं वहां पे Engine को ठंडा किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल में बताया कि जो Cylinder Liners है वो क्या होता है, कहाँ लगा होता है, कैसे काम करता है, कितने टाइप्स का होता है। तो I am sure आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा और आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.